गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? कक्षा सात की गणित की कक्षा में आप सबका स्वागत है। हम बच्चों चैप्टर एट व्यंजकों का गुणनफल एवं सर्वसमिकाएँ पढ़ रहे थे। अभ्यास एट सी आज हमें स्टार्ट करनी थी। तो अभ्यास एट सी स्टार्ट करने से पहले बच्चों हमें कुछ चीज़ों का जानना ज़रूरी है। तो अगर बहुत सारे पद हैं यानी बहुपदी व्यंजक हैं तो उनका गुणा हम कैसे करेंगे? तो इसके लिए जैसे कि पहले क्या होता था कि कोई भी एक पद दिया रहता था, जैसे मान लीजिए ए प्लस बी दिया है और पी दिया हुआ, उसमें पी का गुणा करना है, तब हम क्या करते थे बच्चों, ए का गुणा पी से करते थे ए पी, और बी का गुणा भी पी से करते थे बी पी। ठीक है, ऐसे ही करते थे ना बच्चों। अब यदि यहाँ पर पी की जगह कोई और दूसरा बहुपद दिया हो, अगर मान लीजिए ए प्लस बी दिया हुआ है और सी प्लस डी दिया हुआ है, इन दोनों इन दोनों बहुपदों का जो है वो मल्टीप्लाई करना है, गुणा करना है, तब कैसे करेंगे बच्चों? तो यहाँ ध्यान दीजिए, ए का गुणा पहले पूरे पद से होगा, ए का गुणा सी प्लस डी से होगा, ठीक, यानी इसका गुणा इससे हो रहा है पूरे बाद वाले पद से, फिर इसके बाद जो चिन्ह लगा हुआ है वो चिन्ह लगेगा यहाँ पर, फिर इसके बाद क्या होगा बच्चों, जो दूसरा वाला पद है बी, उसका गुणा भी इस पूरे पद से होगा। ठीक है, समझ में आ रहा ना बच्चों? तो बराबर क्या हो जाएगा, ए का गुणा सी। अब इसके बाद क्या होगा बच्चों, फिर कोष्टक के बाहर जो दिया हुआ है वो उसका गुणा कोष्टक के अंदर के दोनों पदों से होगा, तो ए का गुणा सी से होगा, ए सी आ जाएगा, ए का गुणा डी से होगा बच्चों तो क्या बनेगा, ए डी प्लस बी का गुणा सी से होगा तो क्या हो जाएगा, बी सी, और बी का गुणा लास्ट वाले पद से भी होगा तो क्या होगा, बी डी। समझ में आया बच्चों कैसे करना है? इस चीज़ को ध्यान रखिएगा ज़रूर से। इसी तरीके से जो है इस प्रश्नावली के जो है सवाल है, यानी अब क्या निष्कर्ष निकल रहा है कि दो बहुपदीय दो बहुपदीय व्यंजक है ना, तो दो बहुपदीय व्यंजकों का दो बहुपदीय व्यंजकों का परस्पर गुणा करने के लिए प्रथम बहुपद के प्रत्येक पद से द्वितीय बहुपद के प्रत्येक पद में गुणा करते हैं। समझ में आ रहा है ना कि अगर दो बहुपदी व्यंजक दिए हुए हैं उनको परस्पर गुणा करना है तो प्रथम बहुपद के प्रत्येक पद से, ये जो प्रथम बहुपद का प्रत्येक पद यानी इस वाले पद को हमने गुणा किया, द्वितीय बहुपद के प्रत्येक पद से गुणा करते हैं तो द्वितीय बहुपद के प्रत्येक पद से गुणा किया हमने, फिर इसी तरह के इस वाले का भी गुणा किया इससे, और ये गुणा करने के बाद ये प्राप्त हुआ। ठीक है बच्चों, ध्यान रहेगा ना कैसे करना है, समझ में आ गया। चलिए आइए बढ़ते हैं इसके अभ्यास एट सी के प्रश्नों की ओर। तो प्रश्नावली अभ्यास एट सी का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। गुणनफल ज्ञात करना है हमें, गुणनफल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, अब जैसे प्रक्रिया से मैंने बताया है गुणा करने के लिए वैसे ही करिएगा। इसका पहला क्वेश्चन है, ये पहला पॉइंट, पहला क्वेश्चन नहीं, इसके अलग अलग क्वेश्चन ही दिए हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया है x plus two into x plus five. ठीक है, तो इसके लिए क्या प्रक्रिया बताई है बच्चों मैंने कि सबसे पहले क्या करना है, पहले पद से देखिए आइए कैसे हल करेंगे इसको। यक्स का गुणा पहले वाले पद का गुणा जो है सेकंड वाले बहुपद के प्रत्येक पद से करना, तो यक्स का गुणा यक्स प्लस फाइव से हो जाएगा, फिर प्लस लगा है तो प्लस का चिन्ह लगेगा, फिर दो है तो दो का गुणा किससे होगा, बाद वाले बहुपद के प्रत्येक पद से होगा। समझ में आया? ठीक है, चलिए आइए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो यक्स का हमने देखिए फिर से समझ लीजिए क्या किया, यक्स का गुणा इस पूरे से किया है, फिर दो का गुणा इस पूरे से किया है, जो चिन्ह यहाँ लगाया है वही चिन्ह बीच में लगेगा। अब अब आगे क्या प्रक्रिया होगी, अब जो बाहर है कोष्टक के उसका गुणा अंदर के दोनों पदों से होगा, तो यक्स का गुणा यक्स से होगा तो क्या आएगा बच्चों, x square plus five x plus दो का गुणा यक्स से होगा तो टू एक्स प्लस पाँच का गुणा दो से हुआ तो दस। ठीक है, अब बराबर क्या हो जाएगा, x square plus five x plus two x कितना हो गया, सेवन एक्स प्लस टेन। ठीक है, समझ में आ रहा है ना बच्चों, यही इसका आंसर है, गुणनफल हो गया ये, यही तो ज्ञात करना था हमें। ठीक है, इसी तरीके से बच्चों इसके क्वेश्चन नंबर सिक्स तक सारे क्वेश्चन जो हैं वो इसी तरीके से हैं। हाँ बच्चों देखिए इसके सेकंड क्वेश्चन भी वैसे ही है, थर्ड भी वैसे ही दिया हुआ है, फोर्थ भी वैसा दिया हुआ है, फिफ्थ भी वैसे ही है और सिक्स भी वैसे ही क्वेश्चन दिया हुआ है। इन सभी क्वेश्चन में वही प्रक्रिया करनी है जैसी मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताई है। प्लस माइनस चिन्ह का बस ध्यान रखिएगा क्योंकि केवल प्लस और माइनस का ही अंतर है, बाकी सारी चीज़ें वही हैं, उसी तरीके से करनी है। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात और क्वेश्चन नंबर आठ, ये दोनों एक ही टाइप के दिख रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात जो है वो हम हल करते हैं। कैसे इसको हल करेंगे अच्छे से समझिएगा बच्चों, आइए देखते हैं।
हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर सात हमारा कह रहा है x square plus two x y plus y square एक कोष्टक के अंदर है और दूसरे कोष्टक के अंदर क्या है बच्चों, एक्स माइनस वाई। ठीक है, कोष्टक बंद। अब ऐसे प्रश्नों को हम कैसे हल करेंगे? कुछ नहीं करना बच्चों, बिल्कुल वही प्रक्रिया अपनानी है। पहले बहुपद के प्रथम पद का गुणा दूसरे बहुपद के सभी पद से होगा, उसी तरह दूसरे पद का गुणा सभी पद से होगा, तीसरे बहुपद का गुणा तीसरे पद का गुणा इस वाले बहुपद के सभी पदों से होगा। चलिए आइए करते हैं। तो एक्स स्क्वायर का गुणा किससे होगा बच्चों? एक्स माइनस वाई से होगा। प्लस टू एक्स वाई दिया है ना, ज्यों का त्यों रखेंगे टू एक्स वाई, फिर टू एक्स वाई का गुणा फिर इससे होगा ज्यों का त्यों एक्स माइनस वाई के साथ होगा। समझ में आ रहा है ना बच्चों? प्लस थर्ड नंबर पे क्या दिया है, वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर हम लिख लेंगे और इसका भी गुणा सेकंड बहुपद से होगा, एक्स माइनस वाई प्रत्येक पद से हो गया। पहले बहुपद के प्रत्येक पद का गुणा दूसरे बहुपद के प्रत्येक पद से हो रहा है। समझ में आ रहा है? कुछ नहीं करना बच्चों, सारी में सभी में यही प्रक्रिया करनी है। अब एक्स स्क्वायर का गुणा एक्स से होगा तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स क्यूब। अब एक्स स्क्वायर का गुणा वाई से होगा तो क्या हो जाएगा, x square y plus two x y का गुणा एक्स से होगा तो टू एक्स स्क्वायर वाई आ जाएगा। समझ में आ रहा है? एक्स की घातें जो है आधार समान है तो क्या होंगे बच्चों, घातें जुड़ जाएंगी। ठीक है, अब इसके बाद ध्यान दीजिए, माइनस टू एक्स वाई का गुणा वाई से होगा तो क्या आ जाएगा, two x y square plus y square का गुणा एक्स से होगा बच्चों तो क्या आएगा, वाई स्क्वायर एक्स, और वाई का गुणा वाई स्क्वायर का गुणा माइनस वाई से होगा तो क्या आ जाएगा, वाई क्यूब। ठीक है, बस अब यहाँ ध्यान दीजिए, एक जैसे पद अगर दिख रहे हो तो उन्हें काट दीजिए। यहाँ पे क्या दिख रहा है बच्चों, एक्स स्क्वायर वाई, तो एक्स स्क्वायर वाई ये है, घट जाएगा, यानी क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब तो ज्यों का त्यों रहेगा। टू एक्स स्क्वायर वाई में से एक्स स्क्वायर वाई घटेगा तो क्या आ जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर वाई। ठीक है बच्चों, इसी तरीके से टू एक्स स्क्वायर वाई में से two two minus two x y square में से वाई स्क्वायर एक्स जो है ये और ये दोनों एक ही पद हैं, एक ही जैसे हैं, चाहे एक्स वाई स्क्वायर बोलिए या वाई स्क्वायर एक्स बोलिए, एक ही है। तो इसमें से जब इसका ये घटेगा तो क्या आ जाएगा हमारे पास में, एक्स वाई स्क्वायर, दो ये है, एक घट जाएगा तो एक्स वाई स्क्वायर आएगा और चिन्ह माइनस आएगा क्योंकि जो है वो बड़ी संख्या जो है वो माइनस टू है। माइनस वाई क्यूब दिया हुआ है बच्चों तो ये माइनस वाई क्यूब भी आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया? और यही इसका आंसर हो जाएगा। यही हमको गुणनफल ज्ञात करना था। ठीक है, समझ में आया? अब इसी तरीके से इसका क्वेश्चन नंबर आठ है। आइए आगे बढ़ते हैं।
हाँ बच्चों, अब इसका क्वेश्चन नंबर एट उसी तरीके से होमवर्क हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन, ये दोनों क्वेश्चन बच्चों देखिए एक ही जैसे हैं, ठीक है। इसमें जो है इसका, इसमें जो है यक्स प्लस वाई का गुणा करना है और उत्तर की जांच करना है। यानी हम पहले गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद यक्स इक्वल टू थ्री और वाई इक्वल टू टू रख के देखेंगे और हमें देखना होगा कि एल एच एस बराबर आ रहा है आर एच एस के कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन एक, एक ही जैसे दिख रहे हैं बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर नौ मैं बता रही हूँ, क्वेश्चन नंबर दस आपका होमवर्क होगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर नौ चलिए देखते हैं कैसे हल करेंगे। X square minus x y plus y square में एक्स प्लस वाई से गुणा करना है, ठीक है। तो देखते हैं x square minus x y plus y square, ये हमने लिख लिया और गुणा किससे करना है, एक्स प्लस वाई से गुणा करना है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे लिख दिया एक्स प्लस वाई से गुणा करना है। अब यहाँ पे हल कैसे करेंगे, जो प्रक्रिया बताई गई है बच्चों सेम वैसी ही प्रक्रिया करनी है आपको। यक्स पहले पद का गुणा इन सबसे, सेकंड पद का गुणा इससे, फिर लास्ट वाले पद का गुणा भी इस बहुपद से होगा। चलिए आइए देखते हैं। यक्स स्क्वायर का गुणा यक्स प्लस वाई से होगा, फिर माइनस एक्स वाई का गुणा किससे होगा, यक्स प्लस वाई से होगा, प्लस वाई स्क्वायर का गुणा किससे होगा, एक्स प्लस वाई से होगा। समझ में आ रहा है ना बच्चों? इसका गुणा इससे, इसका गुणा इससे, इसका गुणा इससे बराबर आ जाएगा। अब यहाँ पर भी क्या करना है बच्चों, जो कोष्टक के बाहर दिया हुआ है उसका गुणा अंदर के दोनों पदों से होना है। यही प्रक्रिया हमें इन तीनों पदों में करनी है। चलिए करते हैं बच्चों। यक्स स्क्वायर का गुणा यक्स से हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, x cube y, oh sorry x cube आ जाएगा बस, प्लस यक्स स्क्वायर का गुणा यक्स से हो एक्स क्यूब आ गया। घाते आधार समान है, घाते क्या होंगी बच्चों, जुड़ जाएंगी, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यक्स की घाते तीन plus x square y, x square का गुणा वाई से हुआ, माइनस अब इसमें एक्स वाई का गुणा एक्स से होगा तो एक्स की घाते एक, यहाँ पे भी एक, यहाँ पे भी एक, कितनी हो जाएंगी घाते, एक्स की घाते एक धन एक यानी दो हो जाएंगी, और वाई का गुणा वाई अलग से दिया है तो वाई भी हो जाएगा। फिर माइनस एक्स वाई का गुणा वाई से होगा तो क्या चिन्ह, चूंकि माइनस चिन्ह लगा है बाहर बच्चों तो यहाँ फिर माइनस चिन्ह आएगा, एक्स वाई स्क्वायर, वाई एक जैसे आधार है, घातें जुड़ेंगी, एक धन एक दो हो जाएगा बच्चों, ठीक। प्लस वाई स्क्वायर का गुणा एक्स से होगा, ये आ गया, वाई स्क्वायर का गुणा वाई से होगा, क्या आ जाएगा, वाई की घाते तीन, आधार समान है तो घाते क्या होंगी आपस में जुड़ जाएंगी। चाहे तो आप बगल में इसमें फार्मूला भी लिख सकते हैं, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन बराबर होता है ए की पावर एम प्लस एन, ठीक है। समझ में आया बच्चों? ये फार्मूला चाहे तो बगल में आप लिख सकते हैं।
अब देखिए बच्चों, एक जैसे पद जो है, जैसे एक्स स्क्वायर वाई यहाँ पर भी है, ठीक है, और यहाँ पर भी है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ पे माइनस एक्स वाई स्क्वायर है और वाई स्क्वायर एक्स है, ये दोनों एक ही जैसे पद हैं, ये दोनों भी कट जाएंगे। क्रम बदलने बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चों, लेकिन यक्स है, यहाँ पे भी यक्स है, वाई स्क्वायर है, यहाँ पे भी वाई स्क्वायर है, इसलिए आपस में कैंसिल हो जाएंगे। बचा क्या हमारे पास बच्चों, x cube plus y cube, ठीक है, ये हमारे पास बचा। अब हमें उत्तर की जांच करनी है। अब ये तो हो गया, गुणा करने के बाद हमें क्या मिला, ये प्राप्त हो गया। अब उत्तर की जांच करनी है, यदि x equal to three y equal to two, तो सबसे पहले क्या करेंगे, अब उत्तर की जांच हमें करनी है, तो लिखेंगे उत्तर की जांच। जांच करनी है, क्या दिया हुआ हमारे पास, यदि x इक्वल टू थ्री और y इक्वल टू टू, ठीक है। अब x का मान तीन रखेंगे, y का मान दो रखेंगे, तो समीकरण में एल एच एस बराबर क्या आ जाएगा हमारा, ये जो सूत्र था, ये जो प्रश्न था वही आएगा, x square minus x y plus y square कोष्टक के अंदर एक्स प्लस वाई, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अब क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर जहाँ जहाँ पर भी क्या दिया हुआ है एक्स, वहाँ तीन, वाई की जगह दो रखेंगे, तो तीन का स्क्वायर माइनस तीन गुणे दो प्लस दो का स्क्वायर, फिर एक्स प्लस वाई यानी तीन धन दो। समझ में आ रहा है ना बच्चों, कुछ नहीं किया, केवल एक्स का मान और वाई का मान हमने एक्स और वाई की जगह पर रख दिया है। तीन का स्क्वायर यानी नौ माइनस तीन दूनी छः प्लस दो का स्क्वायर यानी चार, और तीन धन दो पाँच आ गया। समझ में आ रहा है। अब नौ में से छः गए, कितना बचा बच्चों, तीन, तीन और चार कितना हो गया, सात, सात गुणे पाँच, सात गुणे पाँच आया, तो सात पना पैंतीस, थर्टी फाइव आ गया, यानी एल एच एस हमारा कितना आ गया, थर्टी फाइव आ गया। अब इसी तरीके से हम देखेंगे एल एच एस बराबर कितना आ गया हमारे पास, थर्टी फाइव, एक दे दीजिए इसको। अब इसी तरीके से आर एच एस देखेंगे, आर एच एस कितना है, तो आर एच एस के लिए क्या करेंगे बच्चों, आर एच एस हमारा क्या आया था, x cube plus y cube, R H S क्या आया था, y cube sorry x cube plus y cube, y cube, ठीक है, ये हमारा आर एच एस प्राप्त हुआ था। तो आर एच एस में भी एक्स बराबर तीन वाई बराबर दो रखने पर अब हमने क्या किया, इस पे इसके आर एच एस में भी एक्स बराबर तीन और वाई बराबर दो रखा, तब आर एच एस कितना प्राप्त होगा बच्चों, तीन की घाते तीन प्लस दो की घाते तीन। कितना आया बच्चों? तीन तीन की घाते तीन यानी तीन का तीन बार गुणा। तीन का तीन बार गुणा मतलब तीन त्रिकाई नौ और नौ त्रिक सत्ताईस। और दो की घाते तीन का मतलब हुआ दो का तीन बार गुणा दो गुणे दो गुणे दो दो दूनी चार चार दूनी आठ। और सत्ताईस और आठ कितना हो गया बच्चों? पैंतीस। ठीक है? यानी हमारे पास आर एच एस भी क्या आ गया? थर्टी फाइव आ गया। अब एक व दो से एक, इस पहले वाले से देखिए एल एच एस क्या है? Thirty five. R H S क्या है? थर्टी फाइव। तो पहले और दूसरे से क्या पता चल रहा है हमारे पास कि एल एच एस बराबर है R H S, left hand side बराबर राइट हैंड साइड। ठीक है बच्चों, समझ में आया? यही तो हमें उत्तर की जांच करनी थी। तो इस तरीके से इसका क्वेश्चन नंबर दस भी बिल्कुल इसी तरीके से है, ये आपका होमवर्क है। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो है वो भी ऐसा ही है। और इस क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो है वैसे सवाल मैंने आगे भी बताए हैं, ये भी आपका होमवर्क है, कुछ नहीं करना है इसमें बच्चों। दिया है कॉपियों की संख्या दी, हिंट देख लीजिए कैसे करना है। कॉपियों की संख्या दी है, ठीक, और कॉपी का मूल्य दिया है, और कॉपी का मूल्य दिया है, तो कुल मूल्य ज्ञात हो जाएगा। कुल मूल्य बराबर क्या हो जाएगा? कॉपियों की संख्या गुणे कॉपी का मूल्य। ठीक है, तो जितनी कॉपी दी है उसमें जो है हम कॉपियों का मूल्य जो है मल्टीप्लाई कर देंगे तो कुल कॉपियों का जो है कुल मूल्य प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद फिर नेक्स्ट इसका पार्ट दिया एक्स बराबर फाइव, तो कविता ने पुस्तक विक्रेता को कितने रुपए दिए, तो इस इसमें भी बस एक्स का मान रख देंगे। तो ये भी आपका होमवर्क है बच्चों, ये क्वेश्चन भी सरल सा है, ये आशा करते हैं कि आपसे बन जाएगा। तो अभ्यास एट सी यहीं पर ख़त्म हुआ। कल हम आगे अभ्यास एट एट डी जो है वो सॉल्व करेंगे और आशा है कि आपको जो आज पढ़ाया गया है वो समझ में आ गया होगा बच्चों। धन्यवाद।